वेल फ्रेंड्स, आप भी डेली बेसिस पर UPI Payment करते हैं तो आपके लिए गुड न्यूज़ आ चुका है। यहाँ पर आप न्यूज़ में भी देख सकते हो, इसे कवर किया गया है। RBI increase UPI lite and UPI one two three pay limit. तो आज हम इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं, क्या कुछ इसमें चेंजेस हुए हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि UPI one two three pay क्या है और यूपीआई लाइट क्या है। यूपीआई लाइट एक तरह का वॉलेट हो गया जिसमें आप लोड मनी करके रख सकते हो अपने बैंक खाते से। तो छोटी मोटी जो ट्रांजेक्शन हम करते हैं डेली बेसिस पे, दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये का, तो वो आप यूपीआई लाइट से करेंगे तो वो हिस्ट्री जो है आपके बैंक स्टेटमेंट में नहीं आएगी। तो इससे बैंक के सर्वर पर बहुत ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा, इसलिए यूपीआई लाइट फीचर को लॉन्च किया गया था। तो इसकी भी लिमिट increase हुई है। वन टू थ्री पे क्या है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। वन टू थ्री पे के थ्रू आप बिना एंड्रॉयड फ़ोन के अपने कीपैड फ़ोन से ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। उसके लिए कोड्स वगैरह होते हैं जो कि मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना रखा है कि कैसे ट्रांजेक्शन किया जाता है। तो आप देखना चाहते हो तो प्राइवेट में वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर कितनी लिमिट वगैरह increase हुई है, क्या कुछ इसमें चेंजेस हुए हैं, वो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हो द रिजर्व बैंक यानी जो आरबीआई बैंक है उन्होंने अनाउंस किया है कि increase the transaction limit for UPI one two three pay and UPI lite. The per transaction limit for one two three pay has been raised five thousand to ten thousand. यानी पहले जो लिमिट थी आप एक ट्रांजेक्शन में पाँच हज़ार रुपये तक ही ट्रांसफ़र कर सकते थे, बट अब जो है इसे increase करके दस हज़ार रुपये कर दिया गया है। और यूपीआई लाइट में जो लोड मनी का जो लिमिट था यहाँ पर आप देख सकते हो, इसे भी increase किया गया है। दो हज़ार रुपये पहले था, अब इसे बढ़ाकर पाँच हज़ार रुपये कर दिया गया है। यानी आप वॉलेट में आप पाँच हज़ार रुपये लोड मनी करके रख सकते हो और जब भी आपको ज़रूरत हो, कोई छोटी मोटी ट्रांजेक्शन करने हो सौ दो सौ रुपये वाली, वो आप यहाँ से इजीली कर पाओगे। सो ये दो नए चेंजेस हुए हैं UPI Payment को लेकर। I hope आज का इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करके शेयर कर दीजिएगा।